दोस्तों, स्वागत है आप सभी का बिहार समाचार में। दोस्तों, चलिए बिहार के तमाम पंद्रह बड़ी खबरों के बारे में इस वीडियो में जानते हैं। तो फटाफट से आप सभी कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं कि आप बिहार के किस जिले में रहते हैं। साथ ही अपनी तरफ से आप इस वीडियो को एक प्यारा लाइक जरूर कर दें। साथ ही आपके मन में अगर कोई भी सवाल हो तो आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर पूछें। आज की सबसे पहली खबर, सामान्य वर्ग के युवा और महिलाओं को नीतीश सरकार देगी 10 लाख रुपए, ऑनलाइन करे आवेदन। जी हाँ, मुख्यमंत्री महिला उद्यमी योजना एवं मुख्यमंत्री युवा उद्यमी योजना का शुभारंभ सीएम नीतीश कुमार ने किया है। इस योजना के तहत अब सामान्य और पिछड़ा वर्ग के युवाओं को तथा सभी वर्ग की महिलाओं को उद्योग लगाने के लिए 10 लाख तक की मदद सरकार करेगी। इसमें 5 लाख अनुदान के रूप में मिलेगा, वहीं 5 लाख लोन लेना होगा, जिस पर मात्र एक प्रतिशत ब्याज युवाओं को लगेगा। महिलाओं को कोई ब्याज नहीं देना होगा। लोन को चौरासी किस्तों में लौटाने की सुविधा होगी, दो किस्तों में यह राशि मिलेगी। आपको बता दें कि इस योजना का लाभ लेने के लिए मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने इस योजना से संबंधित W W dot Udyami dot Bihar dot government dot in web portal का भी लोकार्पण किया है। इस वेब पोर्टल पर योजना का लाभ लेने के लिए ऑनलाइन आवेदन अपलोड किए जा सकेंगे। कार्यक्रम में दोनों उप मुख्यमंत्री तारकिशोर प्रसाद और रेणु देवी के साथ ही उद्योग मंत्री सैयद शाहनवाज हुसैन भी मौजूद थे। अगली बड़ी खबर, बिहार के तेरह जिलों में पेट्रोल की कीमत सौ रुपये के पार। जी हां, ईंधन की कीमतों में एक बार फिर से बढ़ोतरी हुई है। इस वृद्धि के साथ ही पेट्रोल की कीमत पूरे सूबे में शतक के निशान को हिट करने के बहुत करीब पहुंच गई है। आपको बता दें कि बिहार के तेरह जिले ऐसे हैं जहां पेट्रोल की कीमत सौ रुपये प्रति लीटर के पार चली गई है। वहीं बाकी जिलों में भी निन्यानवे रुपये के पार चली गई है। अगर बात करें तेरह जिलों में तो अररिया, बांका, भागलपुर, पूर्वी चंपारण, जमुई, कैमूर, कटिहार, किशनगंज, लखीसराय, मुंगेर, सीतामढ़ी, सुपौल और पश्चिम चंपारण में सौ रुपये प्रति लीटर के पार चली गई है। वहीं बाकी जिलों में भी निन्यानवे रुपये के पार प्रति लीटर चली गई है। अगली बड़ी खबर, बाढ़ के कहर को रोकने में जुटी सरकार, जल संसाधन विभाग का टोल फ्री नंबर जारी, प्रभावित जिलों में डॉक्टर की भी होगी तैनाती। बिहार में भारी बारिश के बाद बाढ़ के कहर को रोकने में सरकार जुट गई है। बाढ़ के दौरान प्रशासनिक सुविधा मुहैया कराने के लिए एक और जहां टोल फ्री नंबर जारी किया गया है, वहीं सरकार की ओर से बाढ़ प्रभावित इलाकों में डॉक्टरों की तैनाती के लिए भी रोस्टर बनाया गया है। जल संसाधन मंत्री संजय कुमार झा ने ट्वीट करके कहा कि बाढ़ से सुरक्षा में जन सहभागिता के लिए विशेष पहल किया जा रहा है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि तटबंधों में कटाव, रिसाव, पाइपिंग आदि की सूचना 24 घंटे helpline number one eight double zero three five five six one four five पर फोन करके या ट्विटर या फेसबुक पर hashtag hello W R D के साथ पोस्ट कर जल संसाधन विभाग तक पहुंचाने का काम कर सकते हैं। साथ ही आपको बता दें, बिहार के अररिया, सुपौल, दरभंगा, किशनगंज, मुजफ्फरपुर, गोपालगंज, मोतिहारी, बेतिया और पटना जिले में बाढ़ का खतरा बढ़ गया है, जिसके बाद आपदा विभाग ने इन जिलों में एनडीआरएफ और एसडीआरएफ की सोलह टीमें तैनात की है। बता दें कि गंडक, बुतई, बलान और कमला नदी का जलस्तर रेड निशान के ऊपर है। वहीं दूसरी तरफ उत्तर बिहार में गहराने लगा है बाढ़ का खतरा, गांवों में घुसा पानी, कई इलाकों का संपर्क कटा। जी हां, लगातार बारिश की वजह से बिहार में जनजीवन पूरी तरह प्रभावित हुआ है तो उत्तर बिहार के कई इलाकों में बाढ़ ने कहर बरपाना शुरू कर दिया है। मुजफ्फरपुर के तीन प्रखंडों में गंडक तबाही मचा रही है। साहेबगंज व पारू के दियारा इलाके में करीब दो दर्जन गांव बाढ़ के पानी की घिर में आ गए हैं। दोनों प्रखंडों के करीब 600 घरों में बाढ़ का पानी घुस गया है। वहीं सरैया के कई गांव आंशिक रूप से बाढ़ की चपेट में है। दूसरी ओर बागमती और बूढ़ी गंडक में भी तेजी से जल वृद्धि हो रही है। औराई, कटरा और गायघाट में बागमती का पानी तेजी से बढ़ रहा है। बूढ़ी गंडक में वृद्धि से मोतीपुर, काटी, मीनापुर, मुसहरी व शहरी इलाकों में दहशत का माहौल है। गंडक से प्रभावित क्षेत्रों का डीएम ने दौरा कर राहत व बचाव कार्य तेज करने का निर्देश दिया है। वहीं सुगौली थाना कार्यालय में बाढ़ का पानी घुस गया है। आनन फानन में थाने को स्कूल में शिफ्ट किया गया है। अगली बड़ी खबर, बिहार मैट्रिक और इंटर की परीक्षा में फेल हुए सब स्टूडेंट पास, सरकार ने लिया बड़ा फैसला। जी हां, कोरोना काल में बिहार मैट्रिक और इंटरमीडिएट की परीक्षा में फेल हुए छात्र छात्राओं के लिए बड़ी खुशखबरी है। बिहार सरकार ने बड़ा निर्णय लेते हुए एग्जाम में फेल हुए परीक्षार्थियों को पास करने का ऐलान कर दिया है। शुक्रवार को बिहार के शिक्षा मंत्री विजय कुमार चौधरी ने ऐलान किया कि सरकार इस बार कोरोना के कारण कंपार्टमेंटल परीक्षा कराने में सक्षम नहीं है, इसीलिए फेल हुए छात्र छात्राओं को ग्रेस मार्क्स देकर पास करने का फैसला किया है। शुक्रवार को बिहार के शिक्षा मंत्री विजय कुमार चौधरी ने बताया कि मैट्रिक और इंटर की परीक्षा में फेल हुए छात्र छात्राओं के लिए कंपार्टमेंटल परीक्षा का आयोजन होना था, लेकिन कोरोना के कारण अगले दो तीन महीने में भी कंपार्टमेंटल परीक्षा का आयोजन कराना संभव नहीं है। अगर दो तीन महीने बाद कंपार्टमेंटल परीक्षा का आयोजन किया भी जाता है तो परीक्षा फल का प्रकाशन अक्टूबर नवंबर के पहले संभव नहीं हो पाएगा, इसलिए परीक्षार्थियों को इस परीक्षा में पास होने का लाभ नहीं मिल पाएगा। साथ ही शिक्षा मंत्री ने कहा कि विद्यार्थियों के हित को ध्यान में रखते हुए बिहार विद्यालय परीक्षा समिति द्वारा इंटरमीडिएट और मैट्रिक परीक्षा में एक या दो विषयों में फेल होने वाले परीक्षार्थियों को कुछ अतिरिक्त ग्रेस नंबर देकर पास करने की समिति के प्रस्ताव पर शिक्षा विभाग ने सहमति प्रदान की है। शिक्षा मंत्री ने इसकी घोषणा की है कि अतिरिक्त ग्रेस नंबर से पास हुए परीक्षार्थियों का रिजल्ट तैयार कर लिया गया है। समिति की official website result dot Bihar board online dot com पर 19 जून से शाम पाँच बजे से रिजल्ट जारी कर दिया जाएगा। अगली बड़ी खबर, बिहार के 19 जिलों में आज तेज बारिश की संभावना, मौसम विभाग ने जारी किया ऑरेंज अलर्ट। जी हां, मौसम विभाग ने पूर्वानुमान जारी करते कहा है कि अगले तीन दिन तक उत्तर बिहार के जिलों के लिए सामान्य से अधिक बारिश होगी। यहां के लिए ऑरेंज अलर्ट जारी किया गया है। इन जिलों में पश्चिम चंपारण, सिवान, सारण, पूर्वी चंपारण और गोपालगंज शामिल है। इसके अलावा उत्तर मध्य बिहार के जिलों में भी ऑरेंज अलर्ट जारी किया गया है।
इन जिलों में अगले 24 घंटे तक अलर्ट है। इसमें सीतामढ़ी, मधुबनी, मुजफ्फरपुर, दरभंगा, वैशाली, शिवहर और समस्तीपुर शामिल है। इसी तरह उत्तर पूर्वी बिहार, दक्षिण पूर्वी बिहार, दक्षिण मध्य बिहार और दक्षिण पश्चिम बिहार में भी कहीं कहीं सामान्य से अधिक बारिश हो सकती है। बड़ी खबर, पटना के आईजीआईएमएस में आज से ओपीडी सेवा शुरू, ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन कराना होगा। जी हां, कोरोना संक्रमण के कारण बंद हुई ओपीडी सुविधा अब एक बार फिर से शुरू होने वाली है। पटना के आईजीआईएमएस में 19 जून यानी आज से ओपीडी की सुविधा बहाल हो जाएगी। अस्पताल प्रशासन की तरफ से दी गई जानकारी के मुताबिक अब हर दिन मेडिकल ओपीडी में 50 और सर्जिकल ओपीडी में 30 मरीज देखे जाएंगे। हालांकि अभी भी मरीजों को ओपीडी में दिखाने के लिए ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन एक दिन पहले कराना होगा। सभी मरीजों की कोरोना जांच भी कराई जाएगी। जिन मरीजों की कोरोना जांच रिपोर्ट नेगेटिव आएगी उन्हें ही डॉक्टर देखेंगे। पॉजिटिव रिपोर्ट आने वालों को ओपीडी सेवा का लाभ नहीं मिलेगा। आप ओपीडी सेवा लाभ लेने के लिए आईजीएमएस के मोबाइल ऐप पर ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं। बड़ी खबर, बिहार में दम तोड़ने लगा है कोरोना। पिछले 24 घंटे में मिले मात्र तीन सौ सैंतालीस मरीज, कुल आंकड़ा घटकर हुआ इतना। जी हाँ, बिहार में कोरोना अब दम तोड़ने लगा है। स्वास्थ्य विभाग की ओर से जारी ताजा आंकड़ों के अनुसार पिछले 24 घंटे में कोरोना के मात्र तीन सौ सैंतालीस नए मरीज मिले हैं। इसके साथ ही बिहार में कुल एक्टिव केसों की संख्या घटकर तीन हजार पाँच सौ सैंतालीस तक पहुंच गया है। सबसे ज्यादा राजधानी पटना में नए मरीज मिले हैं। कुल इकचालीस नए केस पिछले 24 घंटे में राजधानी पटना में मिले हैं। बिहार में कोरोना रिकवरी दर काफ़ी ज़्यादा हो गया है। रिकवरी दर की अपेक्षा संक्रमण दर में काफ़ी कमी आई है, जिसके परिणाम स्वरूप लगातार कोरोना का ग्राफ गिरता जा रहा है। कोरोना को जड़ से खत्म करने के लिए टीकाकरण अभियान को तेज कर दिया गया है। अगली बड़ी खबर, बिहार में चाचा भतीजा में तकरार तेज, चिराग पासवान पहुंचे इसी दफ्तर, पशुपति पारस के एलजेपी अध्यक्ष बनने को बताया असंवैधानिक। जी हां, लोजपा सांसद चिराग पासवान और उनके चाचा पशुपति पारस के बीच तकरार जारी है। चिराग पासवान ने चाचा पारस के राष्ट्रीय अध्यक्ष बनने के फैसले को असंवैधानिक बताते हुए चुनाव आयोग का दरवाजा खटखटाया है। इधर पशुपति पारस भी अपने चयन होने की ड्राफ्ट आयोग को सौंपेगा। चुनाव आयोग के दफ्तर के बाहर मीडिया से बात करते हुए चिराग पासवान ने कहा कि आज लोजपा के पांच सदस्यों का एक प्रतिनिधिमंडल ने चुनाव आयोग से मुलाकात की है। हमने आयोग के सामने अपनी बातें रखी है। हमने आयोग के संज्ञान में दिया है कि 2019 में लोजपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष का चुनाव हुआ और मुझे जिम्मेदारी दी गई। हर पाँच साल में राष्ट्रीय अध्यक्ष का चुनाव होता है। आगे उन्होंने कहा कि लोजपा की ओर से कुछ लोगों को पार्टी से निलंबित किया गया है, जिसमें पांच सांसद, दो प्रदेश अध्यक्ष, एक राष्ट्रीय महासचिव, एक हमारे प्रकोष्ठ के राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं। ये लोग कहीं न पार्टी के नाम पर दावा करने का प्रयास कर रहे हैं, इसलिए हम चुनाव आयोग के सामने आए हैं।
अगली बड़ी खबर, अनलॉक बिहार में बेरोजगारी का मुद्दा उठाएगा राजद, युवा राजद संभालेगा मोर्चा, तैयारी हो रही है आंदोलन की रणनीति, जिला प्रभारियों को दिया गया टास्क। जी हां, नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव के निर्देश पर युवा आरजेडी लॉकडाउन के बाद बेरोजगारी के सवाल पर बड़ा आंदोलन करने की रणनीति पर काम कर रहा है। इसके लिए जिला प्रभारियों को टास्क भी सौंपा जा रहा है। जिला प्रभारियों को अब तक यह टास्क भी दिया गया था कि हर महीने में दो रात और एक दिन जिला प्रभारी उस जिले में बिताए और स्थानीय समस्याओं का निपटारा करे। इसके लिए जिले में मीटिंग भी करे। अब इसकी मॉनिटरिंग भी की जा रही है। पार्टी के सीनियर लीडर ने इसको लेकर निर्देश दिया है। अगली बड़ी खबर, पूर्वी चंपारण और गोपालगंज का संपर्क कटा। गंडक का जलस्तर बढ़ने से सत्तार घाट पुल के पास दो स्थान पर कट गया अप्रोच रोड, 50 लाख की आबादी प्रभावित। जी हाँ, बारिश के कारण मोतिहारी में गंडक नदी का जलस्तर काफी बढ़ गया है। इसके कारण केसरिया स्थित सत्तर घाट पुल पर पानी का दबाव काफी बढ़ गया है। अनहोनी की आशंका को देखते हुए डीएम शीर्षत कपिल अशोक के आदेश के बाद अप्रोच रोड को दो जगह से काट दिया गया है। साथ ही लोगों को आवागमन पर अस्थायी रूप से रोक लगा दी गई है। इससे पूर्वी चंपारण और गोपालगंज के बीच सड़क संपर्क टूट गया है। इससे लगभग 50 लाख की आबादी प्रभावित होगी। अगली बड़ी खबर, नालंदा में फिलाटेलिक पार्क का हुआ उद्घाटन। डाक विभाग बिहार सर्किल के द्वारा किया गया है निर्माण। डाक टिकटों के जरिए बच्चे संस्कृति से हो सकेंगे रूबरू। जी हां, डाक विभाग बिहार सर्किल के द्वारा नालंदा जिले में फिलाटेलिक पार्क का निर्माण कराया गया है। इसका उद्घाटन पोस्टर मास्टर जनरल पूर्वी क्षेत्र बिहार अनिल कुमार ने वर्चुअल माध्यम से किया। उन्होंने बताया कि बिहार में इस तरह का पार्क अपने आप में अनोखा है। इसका मुख्य उद्देश्य आमजनों एवं बच्चों के बीच डाक टिकटों के माध्यम से देश विदेश की संस्कृति, सभ्यता, इतिहास, विज्ञान, विभिन्न जीव जंतुओं, पेड़ पौधों एवं महान विभूतियों के संबंध में ज्ञान परक जानकारी देना है। अगली बड़ी खबर, सारण के अस्सी हजार मैट्रिक परीक्षार्थियों को ऑनलाइन उपलब्ध कराई जाएगी शिक्षण सामग्री। जी हाँ, साल 2022 की मैट्रिक परीक्षा में शामिल होने वाले जिले के अस्सी हजार परीक्षार्थियों की पढ़ाई को ले शिक्षा विभाग टेंशन में पड़ गया है। अधिकारियों को इस बात को लेकर टेंशन है कि कोविड के कारण परीक्षार्थियों का कोर्स नहीं पूरा हो पा रहा है, पढ़ाई भी बाधित है। इन सब बातों को ध्यान में रखते हुए डीएम सारण व डीओ के निर्देश पर डीपीओ समग्र शिक्षा ने एक कार्य योजना तैयार की है। एक जुलाई से मैट्रिक में नामांकित बच्चों के व्हाट्सएप पर शिक्षण सामग्री भेजे जाएंगे। डीपीओ राजन कुमार गिरी ने बैठक में कई बिंदुओं पर चर्चा की है। आपको बता दें कि कक्षा 10 के बच्चों के लिए प्रत्येक विषय का चैप्टर वाइज लिखित और ऑडियो विजुअल कंटेंट तैयार किया जाएगा, जिसमें विषयनिष्ठ और वस्तुनिष्ठ दोनों ही तरह के प्रश्नों उत्तर होंगे।
अगली बड़ी खबर, बिहार प्रथम इंटर लेवल संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा के अभ्यर्थियों का टाइपिंग टेस्ट जल्द। जी हां, बिहार कर्मचारी चयन आयोग की प्रथम इंटर स्तरीय संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा 2014 में सफल अभ्यर्थियों के लिए स्किल का टेस्ट का आयोजन जल्द किया जाएगा। इस संबंध में बीएसएससी ने शुक्रवार को अहम नोटिस जारी किया है। बीएसएससी के नोटिस के अनुसार विज्ञापन संख्या जीरो छः जीरो छः जीरो वन वन चार प्रथम इंटर स्तरीय संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा 2014 की मुख्य परीक्षा में योग्य पाए गए अभ्यर्थियों को टंकन आशुलेखन जांच परीक्षा का आयोजन जल्द कराया जाएगा। और अंत की बड़ी खबर, साबरमती नदी में मिला कोरोना वायरस, कई सैंपल पाए गए संक्रमित। जी हां, देश भर में कोरोना की दूसरी लहर से मची तबाही की रफ्तार अब धीरे धीरे कम होने लगी है। हालांकि अभी नए मरीजों के मिलने का सिलसिला जारी है। वहीं कई राज्यों में कोरोना मरीजों के बहते हुए शव पाए जाने के बाद यह आशंका जताई जा रही थी कि कई नदियों के पानी में तो कोरोना वायरस नहीं फैल चुका है। इस आशंका को देखते हुए अब नदियों के पानी का सैंपल को लेकर उसका आरटीपीसीआर टेस्ट कराने की शुरुआत हो गई है। इसी बीच साबरमती नदी में कोरोना वायरस पाया गया है। गुजरात के अहमदाबाद के बीचों बीच से निकलने वाले साबरमती के पानी के सैंपल लिए गए थे, जिसमें से कईयों में कोरोना संक्रमण मिला है। आपको बता दें कि बिहार में गंगा नदी में भी जिस तरह कोरोना की दूसरी लहर के दौरान बहते हुए शव पाए गए, उसके बाद यह आशंका जताई जा रही थी कि कहीं गंगा नदी के पानी में तो कोरोना वायरस नहीं फैल चुका है। इस आशंका को देखते हुए अब गंगा नदी के पानी का सैंपल लेकर उसका आरटीपीसीआर टेस्ट कराने की शुरुआत हो गई है। आज के लिए आपका सवाल बताए कि बिहार बोर्ड के द्वारा कंपार्टमेंटल वाले छात्रों को ग्रेस मार्क देकर पास करने का निर्णय सही या नहीं, इसका जवाब आप हमें नीचे कमेंट करके बताएं।